Hello friend, welcome in this class Insanis Pro Biology. आज हम Bioinformatics के वीडियो नंबर थर्टीन पे हैं और आपको पीडीएफ कहाँ पे मिल रहा है, डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप पीडीएफ डाउनलोड करके इसे आप रिवाइज करते रहिए, क्योंकि आपका मोर देन फिफ्टीन क्वेश्चन पूछा जाता है कभी DBT में। और मोर देन फिफ्टीन क्वेश्चन का मतलब समझ रहे हो कि आपका मोर देन फोर्टी फाइव नंबर, और मोर देन फोर्टी फाइव का मतलब समझ रहे हैं ना, अगर आप फोर्टी फाइव नंबर यहाँ पे ला रहे हो तो सिर्फ आपको वन हंड्रेड फोर्टी नंबर और लाने होंगे। ये वन हंड्रेड फोर्टी नंबर कैसे आएगा वो आपको लास्ट मिनट में, अर्थात ग्यारह बारह तारीख को आपको मिल जाएगा एक वीडियो, जिस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन कर रखा है how to get a one hundred, one hundred forty plus forty five, मतलब मोर देन टू हंड्रेड नंबर। तो अगर आप नए हैं तो वीडियो को पहले तो आप सेव कर लीजिए, दूसरा आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जो बेल आइकन उसको हिट कर लेना है, जिससे कि आप रेगुलर अपडेट मिलता रहे। बाकी अगर आपने अभी तक नहीं देखे वीडियो तो बैक ट्रेस करके जाके आप देख सकते हो, या आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, आप कैसे भी करके देख सकते हो। तो अभी आज जो हमें पढ़ना है उसको पढ़ने से पहले हम थोड़ा आपसे एक चीज़ बता दें। बार बार हम ये क्वेश्चन या बार बार हम हमारी वीडियो में वो चीज़ें ज़रूर बता रहे हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो चीज़ें आप है बेसिक कंसेप्ट। देखो पेपर में पूछा जाता है बेसिक, लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि उसको बेसिक कंसेप्ट को अलग डायरेक्शन में सोचते हैं। डीएनए से आरएनए बनता है और आरएनए से protein. That is the basic concept of molecular biology. इसे हम सेंट्रल डोगमा कहते हैं। पर जो आरएनए है इसमें जो आपका एमआरएनए होता है, मैसेंजर आरएनए, इससे भी आपका कभी-कभी इससे आपका एक डीएनए बनता है और इस डीएनए को हम सीडीएनए कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। और ये इस डीएनए का जो सीक्वेंस होता है, क्योंकि यह एमआरएनए किसमें बनेगा, प्रोटीन में, तो प्रोटीन क्या होता है, एक्सप्रेशन होता है। प्रोटीन आपका क्या है, एक्सप्रेशन होता है। तो किसका एक्सप्रेशन हो रहा है, इसी एमआरएनए का हो रहा है ना, तो इस एमआरएनए का एक्सप्रेशन हो रहा है। तो ये सीक्वेंस किसका है, उसका सीक्वेंस है जिसका एक्सप्रेशन हो रहा है, ठीक है। तो इसके लिए हम इससे पहले क्या लगाएंगे, एक्सप्रेस्ड, एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस।
सीक्वेंस। और चूंकि ये क्या है, डीएनए है, डीएनए डेटाबेस होगा, मतलब एक तो टैग और क्या है, डीएनए डेटाबेस। तो अगर डीएनए डेटाबेस और एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग डेटाबेस में क्या डिफरेंस है, अगर हमको ये पता चल जाए कि डीएनए और सीडीएनए में क्या डिफरेंस है, क्या हम बोल रहे हैं, ध्यान से समझ रहे हो ना, डीएनए और सीडीएनए में क्या डिफरेंस है। डीएनए में आपका एक्सॉन और इंट्रॉन दोनों होते हैं, पर सीडीएनए में सिर्फ एक्सॉन्स होते हैं, इंट्रॉन्स नहीं होते। तो एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग किसके लिए होगा, एक्सॉन्स के लिए होगा, सीडीएनए के लिए होगा। पर ये है कौन सा डेटाबेस, डीएनए डेटाबेस है। डीएनए डेटाबेस आपका कौन कौन सा है, जिन बैंक, जेन बैंक, डीडीबीजे और ईएमबीएल। ये चारों का नाम हम मैं पहले भी ले चुका हूं। तो अब हम शुरू करते हैं। Express sequence tag database is a collection of short single read transcript sequence from the GN GenBank. क्या आपका है, single read, short single read transcript, ये वाली बात हो रही है। ट्रांसक्रिप्ट ये है और इसका सिंगल रीड ट्रांसक्रिप्ट ये है, कॉम्प्लीमेंट्री वाली। These sequence provide a source to evaluate the gene expression and found the potential variation and annotate gene. Gene, gene scan is a program to identify complete gene structure in the genomic DNA. Genomic DNA देखो, जी डीएनए जिसे हम बोलते हैं जीनोमिक डीएनए, इसके अलावा एक होता है एंटी डीएनए जिसे बोलते हैं हम NUCLEAR डीएनए, एक होता है आपका पी डीएनए जिसे हम बोलते हैं प्लाज्मिड डीएनए। तो जी डीएनए में एक नज़र देखना, एक नज़र मारना, एक न, उसमें मतलब उसको ऊपर से नीचे तक देखना, देखने के लिए जो यूज होता है उसे बोलते हैं जीन स्कैन। तो जीन स्कैन एक प्रोग्राम है जो कि क्या करता है, कंप्लीट जीन स्ट्रक्चर को मतलब देख लेता है कि अच्छा कहाँ पे क्या है। It is the GHMM, hidden Markov model based program that can be used to predict the location of gene and their exon intron boundaries in the genomic sequence from the variety of organism. तो जीन स्कैन जो प्रोग्राम है वो किस पे बेस्ड है, वो आपका है GHMM, hidden Markov's model.
पे बेस्ड है। क्या काम होता है इस जो ये प्रोग्राम है जी एच एम एम, इसका क्या काम है? तो यह एक्सॉन और इंट्रॉन या जीन के लोकेशन को प्रिडिक्ट करता है या एक्सॉन और इंट्रॉन के बाउंड्रीज को प्रिडिक्ट करता है। फिर आ गया एक प्रोसाइट, एक प्रोटीन डेटाबेस है। आपको समझ में आ रहा कि सर जो है सीधे कुछ पढ़ाते पढ़ाते कुछ भी पढ़ाने लगते हैं, क्योंकि मैंने ये PYQ से डायरेक्ट लिया है, जो जो मुझे आता रहा उनको मैंने एक साथ लिखते हम चले गए हैं। अभी तक मैंने आपको बहुत सारे डेटाबेस बताए हैं, नाइस प्रोट, पीडीबी, उसी तरह प्रोसाइट भी एक आपका प्रोटीन डेटाबेस है। पर प्रोसाइट के पास क्या है? यह प्रोटीन फैमिली से रिलेटेड, डोमेन से रिलेटेड, डोमेन भी हम हमने आपको बताया है कि डोमेन को हम कैसे अरेंज करते हैं, डोमेन को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, डोमेन का, डोमेन का क्या मतलब है, secondary structure of the protein like alpha beta, alpha beta या another such turns and fold. तो प्रोसाइट आपकी प्रोटीन फैमिलीज डेटाबेस है जिसके पास डोमेन, प्रोटीन की फैमिली से रिलेटेड, डोमेन से रिलेटेड, फंक्शनल साइट और as well as amino acid pattern और प्रोफाइल, प्रोफाइल इससे रिलेटेड चीज़ों को प्रोसाइट रखती है। तो प्रोसाइट एक प्रोटीन डेटाबेस है, इनके पास कौन-कौन से इंफॉर्मेशन है, प्रोटीन की फैमिली से रिलेटेड, प्रोटीन डोमेन से रिलेटेड, उसकी फंक्शनल साइट मतलब एक्टिव साइट जो होती है जो कि पार्टिसिपेट करती है एंजाइमेटिक रिएक्शन में, उसकी मतलब उस साइट से रिलेटेड, और उसी के साथ साथ कौन सी अमाइनो एसिड की पैटर्न है, कैसी पैटर्न है और उसका क्या प्रोफाइल है, इसकी इंफॉर्मेशन आपका प्रोसाइट रखता है। प्रोसाइट क्या काम है? Protein sequence analysis, protein sequence analysis और साथ ही साथ मोटिफ डिटेक्शन। तो अगर हमें किसी प्रोटीन में, किसी अमाइनो एसिड सीक्वेंस में मोटिफ डिटेक्शन करना है तो हम क्या करते हैं, प्रोसाइट यूज करते हैं। इसके अलावा एक और आपका प्रोटीन से रिलेटेड डेटाबेस है जिसे हम स्विस प्रोट कहते हैं, स्विस प्रोट कहते हैं। स्विस प्रोट जो है यह एक और, एक और डेटाबेस है, प्रोटीन डेटाबेस, जो कि क्यूरेटेड प्रोटीन सीक्वेंस डेटाबेस है, जो हाई लेवल ऑफ एनोटेशंस मतलब description of function of protein, structure of its domain, इसी के साथ एक चीज ऐड है post transcriptional modification in variant, इन सभी के इंफॉर्मेशंस एनोटेशंस ये रखता है स्विस प्रोट। इसके अलावा एक चीज और है, minimal level of, minimal level of redundancy and high level of integration with the other database. मतलब अगर हमें एक यूनिप्रोट भी है, मैं पहले बता दूं, that is also the protein database. अगर हमें प्रोटीन के बारे में फुल फ्लैज्ड इंफॉर्मेशन चाहिए और अगर हमें किसी और साइट पे नहीं जाना है तो go with the Swiss Prot. Swiss Prot के पास क्या है कि उसके पास सारी इंफॉर्मेशन से रिलेटेड टू प्रोटीन, चाहे उसके स्ट्रक्चर से हो, उसके सीक्वेंस से हो, उसके वेरिएशन से हो, उसमें पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन से हो, बहुत ही कम उसमें रिडंडेंसी है और बहुत ही ज़्यादा इंटीग्रेशन है उसका अदर अदर डेटाबेस से, लाइक द प्रोसाइट, DBT, यूनीप्रोट, नाइस प्रोट, जितने भी है ना उन सब के साथ इंटीग्रेशन बहुत अच्छा है। तो ये जो है स्विस प्रॉट एक बहुत ही मतलब curated sequence, protein sequence database है। अगर प्रोटीन के बारे में कुछ लेना हो स्विस प्रोट के पास जाओ। The redundancy of a genetic code implies that most amino acid are encoded by multiple synonyms codon. देखो कोडॉन, कोडॉन के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। कोडॉन जो होता है वो तीन अमाइनो एसिड से, सॉरी, तीन न्यूक्लियोटाइड से बना होता है, ठीक है। इसमें से जो तीसरा पोजीशन है इसे हम वॉवेल पोजीशन बोलते हैं, और ये जो होता है ये कभी-कभी दूसरे के साथ बाइंड करके अगर तीसरे पोजीशन पे कोई चेंज होता है तो इस प्रोटीन कभी-कभी ये सेम इनकोड करते हैं। तो मल्टीपल सिनोनिम्स कोडॉन से एक अमाइनो एसिड हमारा कोड होता है और इस फीचर को हम रिडंडेंसी ऑफ जेनेटिक कोड कहते हैं। पर प्रॉब्लम ये है कि हम ये मानते हैं कि मान लो एक अमाइनो एसिड ए है जो पाँच कोडॉन से कोड हो रहा और दूसरा अमाइनो एसिड तीन कोडॉन से कोड हो रहा, तो ठीक है, हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है कि क्या पाँच कोडॉन या इसका अमाइनो एसिड टू का कोडॉन सब में सेम है? ऐसा नहीं होता है। जो डोमेन ऑफ लाइफ है उसमें हमें ये पता चला कि अगर हम बात करें बैक्टीरिया, आर्किया और यूकेरिया के भी, ये मैं एक एग्जाम्पल के रूप में दे रहा हूँ। तो बैक्टीरिया में पता चलता है कि इसके जो पाँच डिफरेंट डिफरेंट कोडॉन हैं इसमें से कोई एक कोडॉन इसमें प्रीडोमिनेंट है। मान लो कि इस पाँच में से दूसरा कोडॉन जो है वो बैक्टीरिया में प्रीडोमिनेंट है, वहीं पे आर्किया में तीसरा कोडॉन प्रीडोमिनेंट है और यूकेरिया में पता चलता है कि चौथा कोडॉन प्रीडोमिनेंट है। मतलब जो हमारा कोडॉन्स का कंपोजिशन है वो एक मतलब एक सिंक्रोनाइज मैनर में ना होके कुछ बायसनेस दिखाता है। मतलब अगर कोई मान लो कि एक अमाइनो एसिड बहुत सारे कोडॉन से कोड हो रही है, बट ये नहीं कह सकते कि सारे कोडॉन कहीं ना कहीं मतलब इस एनिमल में इक्वल कंपोजिशन में, ऐसा नहीं होता। कोई एक पर्टिकुलर कोडॉन किसी एक पर्टिकुलर डोमेन में ज़्यादा है, ज़्यादा है, इस चीज़ को हम बायस बोलते हैं, कोडॉन बायस। वहीं यहाँ पे लिखा है कि in all domain of life the biased frequency of synonymous codon is observed at the genetic genomic level and is functionally related gene and within the single gene. Codon bias variants include the biased codon pair and codon co-occurrence. Ba-, codon bias contribute the translation efficacy by tuning the elongation rate of the process. Codon bias और क्या करता है, ये कभी-कभी elongation rate को भी, मतलब उस ट्रांसलेशन इफिकेसी को बढ़ाता या घटाता है। कैसे बढ़ाता घटाता है? इलोंगेशन रेट को ट्यून करके। Codon bias play an important role in controlling a multitude of cellular, cellular process ranging from the differential protein production to protein folding. तो अगर हम फायदा की बात करें कोडॉन बायस से क्या है, तो कोडॉन, कोडॉन बायस क्या कर रहा है, ट्रांसलेशन इफिशियंसी बढ़ा या घटा रहा है, मतलब उसकी इफिशियंसी को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इफेक्ट डाल रहा है। उससे क्या हो रहा है, उससे हमारा सेलुलर प्रोसेस की जो है मल्टीट्यूड वो बदल रही है। और वो कैसे बदल रही है, डिफरेंशियल प्रोटीन प्रोडक्शन। मान लो कोई बे-, कोई कोडॉन है, मतलब कोई कोडॉन है जो कि एक अमाइनो एसिड को जल्दी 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 कोड कर रही है, वो ज़्यादा अमाउंट में है, तो उससे क्या है, प्रोटीन, प्रोटीन प्रोडक्शन ज़्यादा होगा। पर वही कोडॉन किसी अदर सेल में दूसरा वाला कोडॉन है जो कि प्रोटीन के प्रोडक्शन को कम कर रही है, मतलब स्लो कर रही है, कि उसकी इफिकेसी या रेट को क-, कहीं ना कहीं इफेक्ट डालती है। और अगर रेट को इफेक्ट डालती है तो वो क्या होगा, प्रोटीन फोल्डिंग में भी कुछ ना कुछ चेंज आएगा। तो कोडॉन बायस का इंपॉर्टेंट पार्ट यह है कि कोडॉन बायस आपका डिफरेंशियल प्रोटीन प्रोडक्शन करती है, प्रोटीन फोल्डिंग करती है। लेकिन अगर कोई एक अमाइनो एसिड मल्टीपल कोडॉन से कोड हो रहे हैं तो दैट इज नॉट ट्रू कि उनकी फ्रिक्वेंसी सेम होगी। कोई ना कोई एक पर्टिकुलर कोडॉन किसी न किसी एक पर्टिकुलर डोमेन ऑफ लाइफ में प्रोमिनेंट होता है, ज़्यादा होता है, और इस चीज़ को हम कोडॉन बायसनेस कहते हैं। देखिए ध्यान से, कोडॉन भी बायस्ड है। Thank you for watching this video and become a biased with INSANIS Pro Biology. इसको ज़्यादा सब्सक्राइब करो यार, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, जैसे बाकी चैनल शेयर करते हो वैसे। Thank you.